हेलो दोस्तों दोस्तों आप सभी का स्वागत है दिल से दिल तक की इस क्लास में। और आज दोस्तों हम फिज़िक्स के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करेंगे, जहां पर दोस्तों हम समझेंगे कि घटते तरंग दैर्ध्य या बढ़ती आवृत्ति के क्रम में विद्युत चुम्बकीय तरंगों तरंगों का संक्षिप्त वर्णन। दोस्तों ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है Objective के दृष्टि से भी, और ये सवाल आपके दो नंबर के क्वेश्चंस में भी आ सकता है, दो नंबर के आंसर टाइप में भी आ सकता है। तो आप इस सवाल को ध्यान से दोस्तों समझने का प्रयास कीजिएगा। मैं इस सवाल में हर एक चीज़ों को मैं आपके साथ एकदम कंप्लीट पीडीएफ बना कर लाया हूँ, इसे डिस्कस करूँगा, इसे अपनी कॉपी में ज़रूर नोट कर लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों बिना किसी देरी के शुरू करते हैं आज का यह वीडियो। तो दोस्तों सबसे पहले देखिएगा आप रेडियो तरंगे। तो जब भी हम इस रेडियो तरंगों की बात करते हैं दोस्तों, तो इसकी तरंग दैर्ध्य पर, परास जो होती है दोस्तों ये six point six point ten to power two metre second से जीरो पॉइंट थ्री मीटर तक दोस्तों होती है, ठीक है। अब आप आवृत्ति परास पर आएंगे तो ये देखिए आवृत्ति परास देखिए दोस्तों फाइव फाइव हंड्रेड किलो हर्ट्ज से लेकर एक हज़ार मीटर हर्ट्ज तक किसकी आवृत्ति परास होती है। दोस्तों रेडियो तरंगों की खोज पूछना जाता है पेपर में, तो ये मार्कोनी ने की थी। इसके अलावा दोस्तों आप इसका स्रोत अगर जानें तो त्वरित आवेश तोलित परिपथ से यह दोस्तों उत्सर्जित होती है। इसके अलावा इसके प्रमुख गुण जो दोस्तों तो विवर्तित, यह विवर्तित होती है अक्सर, ठीक है। इसके अलावा विद्युत चुम्बकीय तरंगों का अनुप्रयोग होता है रेडियो संचार में, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, रेडियो संचार में इसका यूज़ होता है। संक्षिप्त वर्णन इसका अगर संसूचक की बात करें तो अभिग्राही के एंटीना में इसका उपयोग किया जाता है। जो एंटीना होता है दोस्तों उसमें किरणों को प्रेषित करने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। अब दोस्तों दूसरे टाइप पर आते हैं सूक्ष्म तरंगे। जब भी हम सूक्ष्म तरंगों की दोस्तों बात करते हैं तो सूक्ष्म तरंगों की तरंग दैर्ध्य परास होती है ज़ीरो पॉइंट वन मीटर से वन मिलीमीटर तक, ठीक है दोस्तों। अब हम दूसरे में आते हैं तो दूसरे में तीन, दूसरे में जो इसकी आवृत्त परास होती है तीन गीगा हर्ट्ज से लेकर तीन सौ गीगा हर्ट्ज तक होती है, ठीक है। इसके अलावा इसका आविष्कार दोस्तों काफ़ी इंपॉर्टेंट है। सूक्ष्म तरंगों का जो आविष्कार किया था दोस्तों, ये सूक्ष्म तरंगों का आविष्कार किया गया था दोस्तों, आपको पता ही है हर्ट्ज ने इसका आविष्कार किया था। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट सवाल है, ठीक है। हर्ट्ज ने अठारह सौ अठासी में इसका आविष्कार किया था, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों इसका स्रोत जाने तो विशेष प्रकार के निर्वात टू ट्यूब या मैग्नेट्रॉन आदि में इसका यूज़ किया जाता है, ठीक है। इसके प्रमुख संकीर्ण किरण पुंज के रूप में आगे बढ़ना, ठीक है। ये संकीर्ण किरण पुंज के रूप में दोस्तों आगे बढ़ती है और इसका अनुप्रयोग है दूर संचार में इसका अनुप्रयोग किया जाता है, ठीक है। इसका सूचक होता है विद्युत संपर्क डायोड को बनाने के लिए इसका यूज़ दोस्तों किया जाता है, ठीक है। उम्मीद करता हूँ ये आपको समझ में आ रहा होगा दोस्तों। तीसरी किरणों की तरफ चलते अवरक्त किरणें।
अवरक्त जो तरंग होती है दोस्तों ये एक मिलीमीटर से लेकर दस सात गुणे दस की घात सात मीटर तक होती है और इसकी जो आवृत परास होती है तीन गुणे दस की घात ग्यारह हर्ट्ज से लेकर चार गुणे दस की घात चौदह हर्ट्ज तक होती है, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है दोस्तों। अवरक्त तरंगों की खोज विलियम हर्शेल ने की थी अठारह सौ ईस्वी में, ठीक है। और इसका स्रोत दोस्तों गर्म पिंडों से निकलती है और इसका प्रमुख गुण ऊष्मीय प्रभाव है। और इसके अलावा चुंबकीय तरंगों का अनुप्रयोग अंधेरे में फोटोग्राफी के रूप में किया जाता है और इसका संसूचक जो होता है थर्मोपाइल होता है। एक वाक्य में उत्तर आ सकता है कि अवरक्त तरंगों का संसूचक तो थर्मोपाइल इसका संसूचक होता है। दृश्य प्रकाश पर आए दोस्तों दस गुणे दस की घात माइनस सात मीटर से सेकंड से लेकर चार गुणे दस की घात माइनस सात मीटर सेकंड तक होती है दोस्तों। और इसकी आवृत परास चार गुणे दस की घात चौदह हर्ट्ज से लेकर सात गुणे दस की घात चौदह हर्ट्ज तक होती है। और आविष्कार इसका न्यूटन ने किया था दोस्तों। ये स्रोत होती है उत्सर्जित परमाणु सूर्य से, ठीक है। दृष्टि संवेदना उत्पन्न करना और इसका प्रयोग जो होता है दोस्तों वस्तु को देखकर जानकारी प्राप्त करना, ठीक है। और मानव नेत्र में ये काफ़ी संसूचक के रूप में काम करती है। अब दोस्तों अगली पांचवीं किरण पर आते हैं, पराबैंगनी किरण, जिसकी दोस्तों तरंग दैर्ध्य परास होती है चार गुणे दस की घात सात मीटर से छः गुणे दस की घात सात मीटर तक और इसकी आवृत परास होती है सात गुणे दस की घात चौदह हर्ट्ज से पाँच गुणे दस की घात सत्रह हर्ट्ज तक। और विलियम रिटर ने इसकी खोज की थी दोस्तों। अब विशिष्ट लैंप अत्यधिक गर्म पिंड सूर्य आदि से यह निकलती है, ठीक है। स्रोत है इसका प्रमुख गुण है दोस्तों प्रकाश विद्युत प्रभाव में ये काम आती है। और दोस्तों इसका अनुप्रयोग है फिंगरप्रिंट के रूप में और ये प्रकाश विद्युत सेल में संसूचक का काम करती है, ठीक है। यक्स किरणें दोस्तों देखते हैं, एक्स किरणों की जो आवृत्ति तरंग दैर्ध्य परास होती है दस गुणे आठ माइनस आठ मीटर से दस गुणे माइनस तीन मीटर तक होती है और इसकी आवृत्ति परास होती है तीन गुणे दस की घात सोलह हर्ट्ज से तीन गुणे दस की घात इक्कीस हर्ट्ज तक, ठीक है। और विलियम रोजटन ने एक्स किरणों की खोज की, बहुत बार सवाल आता है दोस्तों अठारह सौ पंचानवे में। और इसका जो स्रोत है तीव्रगामी इलेक्ट्रॉन है और इसका प्रमुख गुण है फोटोग्राफिक प्लेट को प्रभावित करना, ठीक है। और चिकित्सा संबंधी जांच में दोस्तों इसका प्रयोग किया जाता है और इसका गीगर ट्यूब इसका प्रमुख संसूचक होता है, ठीक है। गामा किरणों की बात करते हैं दोस्तों, गामा किरणें जो होती हैं इसकी तरंग दैर्ध्य परास होती है दस गुणे दस की घात सात मीटर से दस की गुणे दस की घात माइनस चौदह मीटर तक और इसकी आवृत्ति परास तीन गुणे दस की घात अठारह हर्ट्ज से तीन गुणे दस की घात बाईस हर्ट्ज तक होती है। और हेनरी बेकरल ने इसकी खोज की दोस्तों। और इसके अलावा ये जो होता है दोस्तों ये नाभिकीय अभिकारकों में इसका प्रयोग किया जाता है और इसका प्रमुख गुण है उच्च उस, उच्च उत्सर्जी है ये। और इसका जो अनुप्रयोग है कैंसर के इलाज में किया जाता है और ग्रीगर ट्यूब के रूप में, संसूचक के रूप में। दोस्तों अगर यह वीडियो डेफिनेटली आप इस क्वेश्चन को रेडी कर लीजिएगा। घटते तरंग दैर्ध्य बढ़ती आवृत्ति के परास में विद्युत चुंबकीय तरंगों का संक्षिप्त वर्णन हमने कर दिया है। तो दोस्तों डेफिनेटली अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को आप दोस्तों मैक्सिमम लोगों तक शेयर करिएगा और वीडियो को दोस्तों लाइक कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और इसे चैनल को दोस्तों अगर अभी तक आपने डेफिनेटली चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care, good bye, love.